दो दीन से सर इस बात पर बहुत सर रही है कि वन नेशन वन इलेक्शन कैसे देखते हैं? और वो ये चाहते हैं कि ये दुनिया का फास्टेस ग्रोइंग एकोनोमी जो है ये बनी रहे उसके लिए उन्होंने कहा कि देखे साल में अगर तीन चार पांच चुनाओं होंगे तो चुनाओं में सारी ताकत जो हैं शक्तिया जो हैं उसमें नुकसान हो जाता है पैसे, एड स्कूल, कॉलेज, उसके अधिकारी और उसके साथ साथ खर्चे और सारे और लोगतंतर की जो मर्यादा है उसको लोग पार करके एक दूसरे को कोशनिम लग जाते हैं ऐसा लगता है जिए देश में कोई यूद्सा हो रहा है और उससे बड़ी नुकसान होती है तो मुझे ल सारे एलेक्शन मुंसिपल का जो भी देश मेर में एलेक्शन है सब एक साथ हो उसके लिए डॉक्टर सुबास कश्यप जी ने जो संविदान के विश्यशक गये हैं उन्होंने भी कहा था कि अगर इसको वन नेशन वन एलेक्शन करना है तो थोड़ा समय लगेगा जैसे नेशन वन एलेक्शन हो सकता है पहले वन येर वन एलेक्शन एक साल में एक चुना हो इस परकार का एक सहमती भी बन रही है अचा कुछ पॉल्टिकल लीडर से उन्होंने कहा कि ये इसको हाथो हाथ लिया बहुत सरहा भी और अभी नेशनल लॉक्विशन के साथ लगातार बैठक चल रही है हमारी पार्टी के तरफ से अभी अधिकारिक रूप से कोई ऐसा निर्णे जो है नेशनल लॉक्विशन को दिया हुआ नहीं है और इवन कॉंग्रेस के लोग भी नहीं दिये लेकिन मैं अगर विक्तिकत रूप से एक अगर सिटीजन भारत का नागरी की अगर आप पूछेंगे तो मुझे लगता है कि ये एक सबसे बड़ा रिफॉर्म आजादी के बाद अगर कोई माना जाएगा तो ये एलेक्शन जो है वान नेशन वान एलेक्शन होगा तो इसके लिए अधानियों प्रदानमंतरी नरद मोदी जी को बढ़ाई देना चाहि झाल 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 मान एव बड़ा तो इसके लिए एलेक्शन आजादी का देना गजा जाएगा कि बड़ाई